हेलो एब्रिवन डिस इस विनिता और आप सभी का स्वागत है आपके ही यूट्यूब चैनल स्टडी विद विनिता में यह आपका कंप्यूटर का पार्ट 7 और जिसमें हम सीखेंगे कि माउस का जो वर्क है वह हम कीबोर्ड में कैसे कंवर्ट करें यानि कि बहुत बर क्या हो अगर आपके लिए बहुत इंपोर्टन डिवाइस होता है आपको है वर्क इजी करने के लिए लेकिन अगर माउस खराब हो जाए तो उस ही को हम यानि कीबोर्ड को हम माउस में कैसे कंवर्ट करेंगे आज की वह आपकी वीजो रहेगी अगर आपने अभी तक हमाई चैनल क सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंज के साथ भी शेयर कीजिएगा तो चलिए इस वीडियो की हम शिरुवात करते हैं सबसे पहले आपको क्या करना होगा आपके यह तो यह आपको यह मिलता है तो जैसे ही आप स्टार्ट बटन पे जाओगी तो यहां को अगर आप कंप्यूटर में वर्क कर रोग पीसी में अपको यह तो यहां कंच्रोल पैनल का उप्शन मिल जाएगा तो मेरा यहां डेक्स्टोप पर आइकन है तो मैं यही से डबल क्लिक करती हूँ उसके अप्शन दिखाए देंगे कि कंच्रोल दा माउस विद कीबोर्ड यानि कि कीबोर्ड के दवारा माउस को कैसे कंच्रोल करना है तो आपको जो यह ओप्शन दिखाए दे रहा है इसको क्या करना है आपको जो यह ओप्शन है इसको यहां से ओन कर देना है यानि कि यहां पर यहां से अप्लाइप करने के बाद आपको यहां से अप्लाइप करने के बाद आपको यहां से अप्लाइप कर देना है यहां से अप्लाइप करने के बाद आपको यहां से अप्लाइप कर देना है यहां से अप्लाइप कर देना है यहां से अप्लाइप कर देना है यहां से वो एकATAओ कवारश से क्या होगा न मलोक है वो औरह नहीं।्स игр हमें आपके क्या की बॉर्ड लेगा। पृट्ट है यहां पुण मिलेगा कंपको कि इसे यह धांभ ef एर जाने के लिए यह बटन है यह आपका झाणका वरक करतया है एंटर का तो मैं अब आपने आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आप बिना माउस की help से मेरे पास भी माउस नहीं है तो किस तरीके से आप बिना माउस की help से आप इसके जो only नम्लोक, जो आपकी नम्र की है की पैड के दौरा आप जो double click, click और right click का आप कैसे work करोगे तो अगर आप 8 प्रेस करोगे तो क्या होगा अपकी तरफ जाएगा अगर आप इसकी स्पीड बढ़ जाएगी लाइक नीचे आना है जो दो दिख रहे है आपको तू जो है आपकी की वहां पर आपका डाउन एरो है तो आपका डाउन आराम से आ रहा है आप शिप्त के साथ आप इस तरही से आप इसको लाइट राइट डाउन बोटम कर सकते यहां भी आपको एरो मूव लेकर जाना है अब मैं आपको बताती हूं कि जो राइट क्लिक की उप्शिन होते हैं जो हम फोल्डर बनाते हैं वो हम इसके द्वारा यानि कीपड के द्वारा कैसे क्लिक कर करना shift के साथ plus click यहां पर आपका आएगा create shortcut and delete यहां अगर आपको किसी का shortcut create करना है तो आप यहां से shortcut create कर सकते हो अब आपको enter करना है यहां यहां से shortcut create कर सकते हो अब आपको enter करना है यहां इसको बेक लेके जाना है तो आप एक्सकेप प्रेस कीज़ेगा इसे आगे है आपका अगर आपको अप में जाना है यानि ज्यादा जैसे मैंने आपको सिंपली बताई शिप्ट के साथ अप करोगे तो भी अप जाओगे लेकि और भी जादा स्पीड चीए तो आपको शिप् कर देना या फिर आप एंटर प्रेस कर देना ओटमेटिकली जो आपका फोल्डर है वह उपन हो जाएगा तबल क्लिक करोगे तो भी उपन हो जाएगा समझ में आया इतना आपको इसी तरीके से आपको क्लोस करना है तो आप क्या करोगे कर से जाके यहां पे आप इसको क्लो अगेसे ही एफास्ट हाई हिसाजने आपको एहान से करना यहाँ को काई को अपने के अच्पा आप कर सकते हैं और परेनी कीज से कन दुख कर सकते हैं अब हम सीखते हैं कि जो डेक्स्टोप आपके राइट क्लिक के ओप्शिन होते हैं वो कैसे ओपन होंगे लाइक हमें फोल्डर बनाना है बिना माउस की हल्प से तो कैसे बनाएंगे इसके लिए अपको प्रेस करना होगा जो फोल्डर प्रेस के और अपको निव प्रेस कर्द यहां जा के और गा तAutक एक्छेगा यहां पर जायाए एंफ्टोप प्रेस करते हो मैं इसको नेम दे ज्यास्व करें कि कर देंगा बृट कर सकते हो। में आपने लिए की पड़ी मैंने कर सकते हो। तो आपको इसले जो कि आपका मैं जाने के बाद से उप्षेन ऑफ्षे हो वाह से क्या और जुले का ओगए, तो से क्या होगा, आपको अपने कीपड को माऊस की तरह यूज कर सकते हो, यह कि आज आज अपके वीडियो, आपको बहुत अच्छा लगा होगा इसमें, आपको अ नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार